दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे जो SCERT द्वारा संचालित हुआ था पंद्रह दिवसीय कंप्यूटर लिटरेसी वर्कशॉप, तो उसका प्रमाण पत्र आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंट है जो पीछे थर्टी डेज हुआ था उससे, क्योंकि इसमें सारे सर्टिफिकेट एक साथ हैं। तो हम कैसे उनको सर्च करेंगे, कैसे डाउनलोड करेंगे अपने नाम का, तो ये सब कुछ देखेंगे हम इस वीडियो में। देखिए, ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए। देखिए, जब आप वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो इस टाइप से आपके मोबाइल पे खुल के आएगा। ये मोबाइल का व्यू है। फिर आप यहाँ पे क्लिक here to view या डाउनलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में अगर आपके पास में ड्राइव है तो ड्राइव को सिलेक्ट कर लीजिए। ड्राइव से डाउनलोड करने का बहुत इजी ऑप्शन होता है। और अगर ड्राइव नहीं है तो ऑटोमेटिक क्रोम्स से वो, वो डाउनलोड होगा। उसका मैं आगे प्रोसीजर बताऊंगा, पहले मैं ड्राइव का बता रहा हूँ। ड्राइव के बाद में आप अपना जो भी ड्राइव का एड्रेस है, जीमेल का एड्रेस होगा, उसको सेलेक्ट कर लिया आपने। फिर इसके बाद में इस टाइप से ये सारे सर्टिफिकेट आ जाएंगे। तो ये टू सेवन सिक्स जीरो, सत्ताईस सौ साठ सर्टिफिकेट है। इसमें आपको अपना सर्टिफिकेट ढूंढना है और डाउनलोड करना है। तो अब ये थ्री डॉट्स हैं, इन थ्री डॉट्स पे आप क्लिक करोगे तो थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद में फाइंड का ऑप्शन आएगा, तो अपना नाम सर्च करोगे। मैंने अपना नाम लिख दिया। अब देखिए वन ऑफ वन आ गया। नाम लिखने के बाद थोड़ी सा वेट कर लीजिए। अगर वेट नहीं करना चाहते तो ये आगे वाला ये एरो दबा दीजिए, तो आपका नाम आ जाएगा जहाँ पे भी है। ये देखिए, ये मेरा नाम आ गया। अब ये जो पेज नंबर आपको नोट करना है, इस पर क्लिक कर, इस पर इसको आगे पीछे ड्रैग करेंगे आपको तो आपको पेज नंबर पता चल जाएगा। तो ये चौदह सौ छियालीस नंबर पेज है मेरा। तो अब मैंने ये चौदह सौ छियालीस नंबर पेज याद कर लिया। अब क्या करना है आपको, जो थ्री डॉट्स हैं ऊपर उन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये प्रिंट का ऑप्शन आएगा। प्रिंट, लेफ्ट साइड में प्रिंट का ऑप्शन आएगा। तो प्रिंट का ऑप्शन के बाद में आपको प्रिंट दबाना है। फिर अगर आप कुछ भी सिलेक्ट नहीं करोगे तो ये सारे के सारे प्रिंट हो जाएंगे, वन से लेके टू सेवन सिक्स जीरो तक। तो इसमें आपको क्या सेटिंग करनी है, इस पर क्लिक करना है आपको टू सेवन सिक्स जीरो पे ही, और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे ऑल पेजेस आएगा, यहाँ पे सिलेक्ट पेजेस आएगा। तो इसमें सिलेक्ट पेजेस पे क्लिक करना है आपको, और आपका जो पेज नंबर था, जैसे वन फोर फोर सिक्स था तो वन फोर फोर सिक्स डाल के उसको एंटर कर देंगे आप। फिर इसके बाद में सिर्फ एक पेज, कॉपीज़ वन, और एक ही पेज आएगा और इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद में देखिए आपको ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड में जा रहा है या डॉक्यूमेंट्स में जा रहा है। किसी का डाउनलोड में जाता है, किसी का डॉक्यूमेंट्स में जाता है। तो ये ऊपर देख लीजिए आप, डाउनलोड में जा रहा है और इसको सेव कर दीजिए। फिर आप फाइल मैनेजर में जाके डाउनलोड में जाके देख लेंगे कि आपका सर्टिफिकेट वहाँ से मिल जाएगा, जिस नाम से भी सेव किया आपने।
अब देखिए, दूसरा ऑप्शन ये है कि जिनके पास में गूगल ड्राइव नहीं है वो कैसे डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले ये वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में click here to view download certificate पे जाएंगे। तो उसके बाद में या तो क्रोम का ऑप्शन आ रहा होगा तो क्रोम सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं ऑप्शन आ रहा तो ऑटोमेटिक वो खुल जाएगा। इसके बाद में इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आप सर्च ऑप्शन दबाएंगे, ये सर्च वाला बार है, इस पर सर्च पे दबाएंगे मैग्नीफायर को, फिर ये फाइंड, फाइंड ऑप्शन आएगा। जब सर्च दबाएंगे आप तो फाइंड के बाद में आपको अपना नाम सर्च करना है, तो ये नाम पे ये आपको सर्टिफिकेट नंबर पता चल जाएगा कि कौन से पेज पे है, 1446 पे है। तो अब ये मैं ये थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा। अब ये थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद प्रिंट का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, प्रिंट। तो अब प्रिंट पे जाने के बाद में इस टाइप से इंटरफेस खुल के आएगा। ऊपर सिलेक्ट ए प्रिंटर, तो सिलेक्ट ए प्रिंटर पे आप पीडीएफ सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से मैंने आगे सेलेक्ट किया है, बाद में भी सेलेक्ट कर सकते हैं या पहले भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये पेपर साइज लेटर है, इस पर ये एरो है, इस एरो पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी देखिए ऑल पेजेस आएगा, ऑल 2760 या फिर रेंज ऑफ 2760 आएगा। Range of, range of 2760 पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको पेज सेलेक्ट करना है 1446। जब 1446 आप पेज सेलेक्ट करोगे तो ये यहाँ पे ऊपर देखिए सेव एज पीडीएफ कर दिया आपने, तो वहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा सेव एज पीडीएफ, और ये पीडीएफ बना आ गया। तो इस पीडीएफ पे आप क्लिक कर दोगे। पीडीएफ क्लिक करने के बाद में डाउनलोड में जा रहा है और इसको आप सेव कर दोगे। फिर आप फाइल मैनेजर में जाके फिर डाउनलोड में से इसको सर्टिफिकेट को वहाँ से निकाल सकते हो। तो ये दोनों टाइप के हो गए कि अगर आपके पास में ड्राइव है तो कैसे करेंगे आप, और अगर आपके पास में क्रोम है तो आप कैसे करेंगे।